खुद को रख पाऊं होश में।
प्लीज कुछ कराना। खटिया सटाई बाकी ना।
दीदी बियर पी के नाचे लगली चमक चमक चम।
भुखमरी, बीमारी, बेरोजगारी, बढ़ती महंगाई, बॉर्डर इशू, छोटी मोटी बातें हैं आजकल। पिछले हफ्ते हमारे देश में सबसे ज्वलंत मुद्दा रहा बिकिनी। कंट्रोल एडिटर, अभी एपिसोड शुरू हुआ है, बात तो कर लेने दो। हैं shahrukh khan स्टारर pathaan मूवी में besharam rang गाने में दीपिका स्विम सूट पे नजर आती हैं और इसी वीडियो ने देश भर में बवाल खड़ा कर दिया।
besharam rang कहाँ देखा।
अबे एडिटर एक काम कर, तू गाना ही चला दे, हैं मेरे बोलने की क्या जरूरत है फिर, हैं कंट्रोल कर, लार टपक रही है मुंह से, बंद कर मुंह को। तो हुआ यूं कि हमारे देश में बड़े बड़े पर्दे पर स्विमिंग सूट वैसे तो कोई नई चीज है नहीं। करीबन 80 साल पहले मीनाक्षी शिरोडकर ने एक मराठी फिल्म ब्रह्मचारी में पहली बार स्विम सूट पहना था। For context, very interesting fact, Meenakshi Shirodkar Shilpa और नम्रता शिरोडकर की दादी थी। <laughs> वैसे तो डैडी कूल होता है, यहां तो दादी कूल है। 1958 के दिल्ली का ठग फिल्म में नूतन ने भी स्विम सूट पहना और फिर शर्मिला टैगोर ने तो भाई क्रांति ही ले आई, वो स्विम सूट पहना एन इवनिंग इन पेरिस 1967 और आमने सामने में, और फिल्म फेयर के फोटोशूट के लिए two piece bikini, nuclear bomb in India. लोगों की आंखें चार, लेकिन तब भी देश और धर्म इतना संकट में नहीं आया जितना ये 50 साल बाद दीपिका के बिकिनी के वजह से आ गया है। ऐसा क्यों? देखिए, धर्म, मर्यादा, सभ्यता के जो Taliban, मेरा मतलब है कि ये जो मर्यादा सभ्यता के जो ठेकेदार हैं, उन्हें दिक्कत बहुत हुई दीपिका के बिकिनी से। खड़े हो गए सारे अंकल जी, जोर जोर से अपना डंडा हिलाने लगे। किसी को बिकिनी से प्रॉब्लम थी, किसी को बिकिनी के रंग से प्रॉब्लम थी, किसी को बिकिनी के ढंग से प्रॉब्लम थी। You see, कट बहुत हाई है। किसी को बिकिनी वाले डांस से प्रॉब्लम थी, पोस्ट से प्रॉब्लम थी, किसी को बिकिनी वाले गाने में खान से प्रॉब्लम थी। जितना बिकिनी पर विश्लेषण हुआ है ना पिछले हफ्ते, अगर उतना विश्लेषण हम देश पे, मेक इन इंडिया, भुखमरी, बेरोजगारी पर कर लेते, अरे 5 ट्रिलियन टन इकोनॉमी कब का पार कर चुके होते। बहरहाल, मूवी का नाम pathaan, उसमें है shahrukh khan. boycott गैंग को एक्टिव तो होना था, अगर मूवी boycott ना होती <laughs> तो इसमें अचंभे की बात होती, लेकिन इस बार यह बात साबित हो गई कि सोशल मीडिया किसी भी प्रकार की मूर्खता का मोहताज है। हिपोक्रेसी की सीमा तो हम ऐसे में ही कब का लांग चुके हैं। सुशांत सिंह की दुखद मृत्यु को बार बार लूप पे चलाकर मर्डर और कंस्पिरेसी बनाकर टीआरपी खूब बटोरे गए, लोगों का ध्यान कोविड से भटकाया गया। फिर srk के बेटे आर्यन को घोषित कर दिया हमने गंजेड़ी और नालायक। क्यों? 5 ग्राम चरस पाए जाने का आरोप था, बाद में मिला कुछ नहीं। लेकिन जब चूहा आज 500 किलोग्राम गांजा कुतर जाता है और पुलिस यह बात कोर्ट में कहती है, तब हम टस से मस नहीं होते। क्यों?
क्योंकि बॉलीवुड की बात ही कुछ और है, उसे रगड़ना, उसे boycott करने में जो मजा आता है। <laughs> तो ब्रह्मास्त्र के बाद pathaan ने कर दिया है हिंदू धर्म का अपमान गेरुआ बिकनी पहनकर। सदियों पुरानी परंपरा अब आई है खतरे में। जो आस्था, जो धर्म, जो विश्वास हजारों साल के मुगल और ब्रिटिश राज पर ना टूट पाई, आजकल लड़खड़ा जाती है एक बिकनी से। या फिर लोगों का सी बनाना आजकल थोड़ा ज्यादा आसान हो गया है, ए, ये बात आप खुद ही समझ लीजिए। लेकिन इस बार पासा शायद उल्टा पड़ गया, pathaan शायद बाजी मार ले गया, कम से कम अभी के लिए। वो कैसे?
रुको जरा, सबर करो।
पहले सब्सक्राइब बटन तो दबा लो, पूरी कहानी बताता हूं। और अगर deshbhakt पे हमारा काम आपको पसंद आता है तो patreon dot com slash the deshbhakt पर जाकर एक एनुअल मेंबरशिप भी आप ले सकते हैं। चलिए पहले शुरुआत करते हैं धर्म के नए और उभरते रखवाले, जो नए हमारे लीडर हैं नरोत्तम मिश्रा जी, होम मिनिस्टर हैं मध्य प्रदेश के, हल्के में मत लीजिएगा। उन्होंने डंका बजाकर यह ऐलान कर दिया कि यह दीपिका की जो बिकिनी है ये ऑब्जेक्शनेबल है, इसे गंदे पोल्यूटेड माइंड ने बनाया, गंदी सोच वालों ने यह गाना बनाया है। काश कोई नेता अगर ऐसा होता जो गंदे पोल्यूशन के बारे में, एयर पोल्यूशन के बारे में भी इतना आग बबूला होता। लेकिन मिश्रा जी ऑनेस्ट इंसान हैं। प्रॉब्लम बिकिनी से ज्यादा है या दीपिका से ज्यादा है, यह खुद ही बता दिया।
deepika padukone जी टुकड़े टुकड़े गैंग की समर्थक रही हैं जेएनयू वाले उसमें। मैं ये निवेदन करूँगा कि इसके दृश्यों को ठीक करें, वेशभूषा को ठीक करें, अन्यथा मध्य प्रदेश में इस फिल्म को अनुमति दी जाए या न दी जाए, ये विचारणीय प्रश्न हो।
उधर महाराष्ट्र में राम कदम जी ने भी बोला कि pathaan फिल्म के प्रोड्यूसर को संतों, महात्माओं, हिंदू संगठनों और सोशल मीडिया पर उन सैकड़ों लोगों के सामने सफाई देनी होगी कि उन्होंने गेरुए रंग में यह बेशरम नाच क्यों किया है, यह स्किन शो क्यों किया है।
क्या फिल्म के निर्माता और निर्देशक का यह दायित्व नहीं है कि वो सामने आकर के जो साधु संतों द्वारा आपत्तिजनक बातें प्रस्तुत की गई है उस पर वे अपना रुख स्पष्ट करें?
और जब धर्म खतरे में आया ही है तो साध्वी प्रज्ञा ने भी बम फोड़ नहीं, मैंने, मैंने, मैंने अपने बातों से यह बात बयान कर दी जिसमें विस्फोटक यह बयान दिया कि देखो इस मूवी का बहिष्कार होना चाहिए, अगर आप में शर्म है, अगर आप अपने को हिंदू मानते हो तो यह पिक्चर नहीं देखोगे, और ऐसे लोगों का जबड़ा तोड़ देना चाहिए जो ऐसी पिक्चरें बनाते हैं।
अब भगवा को अगर कोई अपमानित करेगा तो उसको मुँह तोड़ जवाब नहीं, उसका मुँह तोड़ के हाथ में रखने की हिम्मत रखते हैं। क्या मैं हिंदुओं से आह्वान करती हूँ उसकी कोई फिल्म न देखे।
देखो सीरियसली बोलो तो बात तो सही है, अगर धार्मिक भावनाओं को चोट पहुँची है तो माफी मांगनी चाहिए। लेकिन उससे पहले एक सवाल, अगर धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुँची है तो गाना रिलीज हुआ कैसे? क्या फिल्म सर्टिफिकेशन बोर्ड जेएनयू में बैठती है? क्या उसके मेंबर्स कांग्रेस, आम आदमी पार्टी, टीएमसी से ठुसे हुए हैं? क्या सर्टिफिकेट बोर्ड से पहले सवाल नहीं पूछने चाहिए? और अगर सेंसर बोर्ड की बात नहीं माननी है तो हटा दो बोर्ड को, Taliban रूल लगा दो। अरे मेरा मतलब, मेरा मतलब है कि ठेकेदारों का रूल लगा दो। देश के हर चौराहे में फैसला करवाओ, इस चौराहे पे पिक्चर चलेगी या ना चलेगी।
और इससे पहले कि दीपिका को भी चौराहे पर घसीट के कोड़े पड़े, कुछ अजीब और गरीब हुआ पिछले हफ्ते। उसी सोशल मीडिया पर जहां बिकिनी बहिष्कार हो रहा था, जहां गेरुआ रंग का अपमान को लेकर लोग उल्टियां कर रहे थे, जहां रिटायर्ड आईपीएस ऑफिसर बिकिनी के अंदर जूम इन करके झांक रहे थे, उसी मीडिया में गेरुआ का सैलाब आ गया। उस जमाने से जब गेरुआ ना किसी धर्म का अभिन्न अंग था, और जब आज के गेरुआ के रखवाले तब गेरुआ रंग में अश्लीलता और हिपोक्रेसी की सीमाएं पार कर रहे थे। देख लीजिए खुद ही, आज दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी के मुखिया हैं श्री मनोज तिवारी, गेरुए रंग में बेबी को बियर पिला रहे हैं और फुतक फुतक कर फुतक फुतक कर नाच भी रहे हैं।
बेबी बियर पी के नाचे लगली चमक चमक चमक।
अम्मा एडिटर एक बात बताओ, एक गेरुआ और बियर तो ठीक है, ये साथ में या इंसान फुदक फुदक के ऐसे अश्लील नाच क्यों कर रहा है? लग रहा है हर दो सेकंड में इलेक्ट्रिक के झटके मिल रहे हैं हमारे मनोज जी को, हैं? ये कैसा गाना है? और ये तो कुछ भी नहीं है, भारतीय जनता पार्टी के मान्य सांसद रवि किशन को देखो, गेरुआ देखकर इतना भूख, अरे अबे अबे खा जाओगे क्या? एडिटर, एडिटर बंद कर, बंद कर, बंद कर। अरे यार ये पोर्नोग्राफिक कंटेंट समझकर यूट्यूब वीडियो डिलीट कर देगा, अबे चैनल खतरे में आ जाएगा। ऐसी बातें मत करो। और वैसे ये भी बता दूं, दीपिका और srk इतना फुटेज खा रहे हैं। अरे ये काम सूत्र वाला पोस्ट तो रवि किशन पहले ही कर चुके हैं, देख लो साइड बाय साइड कंपैरिजन, देखिए कितने पढ़ाई लिखाई की हमने भी, है। और ये क्या देख रहे हैं, ये क्या देख रहे हैं, है? अरे ऊपर का गेरुआ कुर्ता और नीचे पैजामा गायब। आय, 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 राम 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 राम। क्या इस गाने को करते समय अक्षय कुमार को यह नहीं लगा कि धर्म का अपमान हो रहा है? हाँ अच्छा ठीक है, मैंने अब मान लिया कि वो कैनेडियन है, लेकिन इसका क्या मतलब है कि वो भारतीय संस्कृति का ऐसे खुलेआम मजाक उड़ाएंगे? हैं? अक्षय कुमार माफी मांगो, माफी मांगो।
अबे क्या बच्चे की जान लेगा?
जान तो लेंगे, जान तो लेंगे अक्षय, क्योंकि अगर गेरुआ का अपमान किसी बॉलीवुड में स्टार ने किया है तो अक्षय तुमने किया है। यहां देखो, हैं, कटरीना के गेरुए साड़ी को कितनी गंदे विचारों, कितनी गंदी निगाहों से देख रहा है, हैं? खजुराहो की मूर्तियां भी देखकर कह रही होंगी यार ये थोड़ा ज्यादा नहीं हो रहा है अब। इस गाने को सुनकर भक्त मंडली, नेतागण, IT cell टपक गए, लेकिन धर्म का अपमान तब नहीं हुआ। क्यों? Because bikini नहीं है। क्या साड़ी बिकिनी से कम सेक्सी है, कम रिवीलिंग हो सकती है? और देखो अक्षय के रिएक्शन को, हैं, माजा का बोतल समझकर पी जाएगा कटरीना को, ऐसा लग रहा है। और ये है श्री दिनेश लाल निरहुआ का एक फिल्म का गाना है। वैसे तो बीजेपी के आजमगढ़ से सांसद है, लेकिन देखिए इस गाने में विमेन्स राइट और विमेन ऑन the top की कुछ लग रहा है बातें चल रही हैं।
खटिया सटाई बाकी ना।
अगर दीपिका ने besharam rang में भगवे का अपमान किया है तो बॉलीवुड और भोजपुरी सिनेमा में कम से कम लाइन लग जाएगी ऐसे अपमानों का। और हमने तो deshbhakt पर सिर्फ ट्रेलर दिखाया है। बीजेपी में एंट्री मारने के लिए बेताब कंगना गेरुआ रंग पर अपनी जुत्ती रख रही है, तब तो आउच भी नहीं निकला किसी से। और नहीं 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 एडिटर ये वाला नहीं, एडिटर एडिटर नहीं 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 मत लगाए यार, लगा दिया।
<laughs> कौन यार ये, ये ऐसा कौन करता है यार, हैं? ऐसा कौन करता है? इस रंग की चड्डी कौन पहनता है? कभी नहीं देखा मैंने, और अब जब देख लिया तो अनदेखा भी नहीं कर सकता हूं। हम्म, और बीजेपी के सनी पाजी ने आज तक इस चड्डी वाली फोटो के लिए कभी खेद प्रकट किया है? बताइए। एक टाइम था कि मिस इंडिया कॉन्टेस्ट में भी स्विमसूट राउंड में गेरुआ इतनी लड़कियां पहनकर कैटवॉक कर रही हैं, स्मृति ईरानी भी हैं इसमें, तब तो देश और सभ्यता खतरे में नहीं आई और ना ही टाइम्स ऑफ इंडिया को boycott किया गया। क्यों? क्योंकि शायद आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं कि गेरुआ से प्रॉब्लम नहीं है और ना ही गेरुआ कोई धर्म का रंग बनता है। प्रॉब्लम शायद दीपिका और srk जैसे लोगों से है जो सिस्टम की चाटते नहीं है। वो चाहे सिस्टम के खिलाफ खुले तरीके से ना बोले, लेकिन उनकी जो रीढ़ की हड्डी है ना, वो इतनी भी नहीं मुड़ी है कि वो सिस्टम के तलवे चाटने की इजाजत दे उनकी रीढ़ की हड्डी। और ये सिस्टम को भी मंजूर नहीं है। ठीक जैसे सिस्टम को यह बात मंजूर नहीं है कि खान्स आज भी बॉलीवुड और सैकड़ों दिलों पर आज भी राज करते हैं इतना कुछ करने के बाद। इस पूरे बिकनी बहिष्कार में हमें एक सबक तो जरूर मिलता है कि सुशांत के नाम पर हमें 3 महीने तक सी बनाया गया, आर्यन खान के नाम पर 2 महीने तक, ब्रह्मास्त्र का boycott 1 महीने चला, जिसके चलते पब्लिसिटी इतनी मिली कि एक एवरेज ब्रह्मास्त्र पिक्चर भी कम से कम 400 करोड़ का धंधा तो कर ही गई, कम से कम अपने कॉस्ट रिकवर कर लिया। pathaan का पहला boycott तो बैकफायर इसलिए हुआ है कि हमारी जो domestic माने हमारी जो domestic जो ठेकेदार हैं उनका गेरुआ पोल खुल गया। लेकिन boycott और भी होंगे, लेकिन इस फ्री पब्लिसिटी के बाद देखना क्या है कि pathaan बॉक्स ऑफिस पे कैसे परफॉर्म करती है। अगर आपको boycott करना है pathaan या कोई और पिक्चर जरूर करिए, आपकी डेमोक्रेटिक राइट बनती है किसी चीज को boycott करने के लिए, बहिष्कार करने के लिए। बहुत लोगों ने अपने ऊपर का माला जैसे boycott करके रखा है, हुँ? लेकिन boycott और गुंडागर्दी में फर्क है। धमकी देना, फुटकर नेताओं का सेंसर बोर्ड बन जाना, थिएटर के सामने उपद्रव करना, बंदर बन जाना, ये हरकतें पाकिस्तान के Taliban की तरह है। जब आप धर्म का सहारा लेकर धर्म के नाम पर अपने आप को तुर्रम खान समझते हो और कानून को अपने हाथ में ले लेते हो। pathaan के बारे में, दीपिका के बारे में, srk के बारे में उल्टा सीधा बोलो, बिकिनी में झांको, लेकिन अगर गेरुआ का अपमान लगता है तो सबसे पहले सारे इन बीजेपी नेताओं को और इन चमचों को लाइन लगाकर सबसे पहले इनसे माफीनामा लिखवाओ। वैसे कोई प्रॉब्लम भी नहीं होनी चाहिए माफीनामा लिखने में, हुँ? लेकिन उसके बाद जब ये माफीनामे आ जाए उसके बाद srk को बैन करने की बात करना। लास्ट में दो दिलचस्प चीजें बताऊंगा जाने से पहले। सोशल मीडिया एक्सपर्ट्स ने गहरी छानबीन करने के बाद यह पता लगाया कि दीपिका जो थोड़े समय के लिए जो गेरुआ बिकनी पहनती हैं इस पूरे गाने में, उसमें besharam rang का तो उच्चारण हुआ ही नहीं है, तो कंट्रोवर्सी कहां का। और दूसरा, पिछली बार दीपिका की नाक, दीपिका का सर कटवाने की बात हुई थी, टीवी न्यूज रूम में तलवारें निकली थी। नतीजा यह हुआ था कि संजय लीला भंसाली की पद्मावत 2018 में 300 करोड़ रुपए प्लस बॉक्स ऑफिस में कमा के चली गई। तो देखना इस बार है कि इतनी पब्लिसिटी के बाद pathaan कितना कमाती है, या पिक्चर इतनी बेकार निकलेगी, इतनी बेकार निकलेगी कि इतना पब्लिसिटी होने के बाद फ्लॉप हो जाए। अगर ऐसा होता है तो मैं भी boycott कर दूंगा।
नेता टाइप आधा काम मत करो। सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।